आज की वीडियो में मैं आपको कैलिग्राफी लेटर्स ए टू जड बताऊंगी कि किस तरीके से आप लिख सकते हैं तो चली स्टार्ट करते हैं कैसे लिखेंगे हम तो देखें यहां पे आज हम कैमलें ब्रेश पेंड की जगह हम यहां पर डॉम्स ब्रेश पेंड का यूज करेंगे तो यहां पर देखें, 12-14 chest का set है यहां पर देखिए यह Пूरे chest का doms breastband का set है तो इसी की वज़द से हम लिखेंगे तो चलिए हम लिखते है यहां पर पहले अब इस्ट्रोक लाइट होता है फिर डाउन इस्ट्रोक हेवी होता है तो इसी तरीके से हम A, B, C, D सब लिखेंगे देखें, A लिख गया यहाँ पर वैसे ही हम सारे लेटर्स लिखेंगे यह है B C C, D, E, F, G, H, I C, J, K, L, M, O, O, P, Q, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, तो यहाँ पर देखिए हमने जेट तक लिख दिया है A, B, C, D और देखिए यहाँ पर मैंने और लिखा है जैसे की और इसको मैंने लिखा है A, T, U, Z तो आप इसे नोट कर लिजेगा तो यहाँ पर देखिए अब मैं आपको दिखाती हूं मैंने कैसे और लिखें है लेटर्स कलर्स में यहाँ देखिए यह मैंने सारे कलर्स की मदद से A, T, U, Z लिखा है यहाँ पर इसे A, T, U, Z लिखा है और यहाँ पर आपको यह दिखान रख लाए कि आपका अप श्ट्रोक जब आप पैन को उपर ले जाते हैं तब वो आपको हलका करना चाहिए हलका होना चाहिए और जब आप पैन को नीचे ले जाते हैं तब आपको उसको डार्ग कर देन चाहिए जैसे यहाँ पर A दिखा है जैसे मैं दिखाती हूँ यहाँ पर A में मैंने पहले उपर लाई तो हलका कर दी नीचे लाई तो डार्ग कर दी उपर लाई तो हलका कर दी ऐसे नीचे लाई तो डार्ग कर दी और उपर लाई तो हलका इस तरीके से A लिखा हुआ है त देट लेटर लिखे थे तो अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर तो सब्सक्राइब करना ना भूले थैंकि फॉर वाचिंग मैं वीडियो